टीवी वन के नहाय दिल्चेस्ट ड्रॉमो और इंटर्चेन्मिंट से भरपूर शोस किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आईकॉन पर क्लिक करें असलाम अलेकुम खवतीन रॉजरात वेरी गूड मॉर्निंग टू आल अफ यू अब सबको दे मॉर्निंग स्टार्ड में खुशाम देते हैं और आज का दिन हम डेडिकेट कर रहे हैं तमाम उन लोगों को जिनकी आपसे तकरीबन कोई डेर दो माह से कोई बातचीत नहीं हुई है और भाई क्यों नहीं हुई इसके बारे में आज ही आप जाच करेंगे क्योंके बहुत सारे ऐसे रिष्टे होते हैं जिनको रोजाना एक पौदे की तरह पानी देने की जिरू दोती है और कोच ऐसे रिष्टे होते हैं जिनको कभी कबाराप पानी दे तो भी वो सर्वाइफ कर पाते हैं लेकिन कोई भी पौदा, कोई भी रिश्टा ऐसा नहीं होता कि अगर आपने उसको वक्त ना दिया पानी ना दिया तो वो सर्वाइफ कर पाएगा कभी ना कभी थोड़ी बहुत महबत थोड़ा बहुत केर हर रिष्टे को देना चाहिए मैं बहुत सारे के बहन भाईयों को जानता हूँ जो कि अफकोस बहन भाईय है एक अल्ला ताला की तरफ से उनको ये खुबसूरत रिष्टा मिला है लेकिन आपस में बातचीत बहुत कम होती है इसकी क्या वज़ा है अगर इसकी कोई वज़ा है तो वो वज़ा आज आपने कॉल आएगा तो मैं दिल साफ करके बात करूंगा दिल अपना साफ आप खुद कीजे अल्ला ताला का घर है दिल और आप सोचे कि आप उस दिल को उस घर को आप खराब रख सकते हर्गेज नहीं आपको अपना दिल साफ करना है कोई पी ऐसा रिश्टा हो कोई टीचर हो बहुत सारे इस तरह के भी बेवकूफ लोग होते हैं जो कि अपने वालदें से नराज रहना मुझे लगता है बेवकूफी की इंतहा है मेरे साथ मेरे वालदें ने नाजाइस किया उन्होंने मेरे साथ बड़ी जाती की ऐसा हो नहीं सकता माबाप हमेशा अपनी उलाद का बहुत अच्छा चाहते हैं आप भी और ये बात मुझे इतनी अच्छी तरह समझ आती कि जब वालदेन कहते हैं कि जब तुम लोग पेरंस बनोगे तो तुम लोग ये समझोगे और वाकी में जब आप लोग वालदेन खुद बनेंगे तो आपको समझ आएगी कि ये जो बॉ वालदेन से नराज है प्लीज वो नराजगी आजी सॉल्फ करें बात करें क्योंकि देखें कम्यूनिकेशन जो है जो बात चीट है वो जंगे सॉल्फ करा देती है और कोई भी ऐसा कॉन्ट्फिक कोई भी ऐसी नराजगी इतनी बड़ी नहीं होती कि उसके उपर आप साला स महीना दर महीना हफता दर हफता बात ही ना करें एक कम्यूनिकेशन ना करें आपको पता है मरते दम तक आप लोगों को जो एकसाई के तौर पे चीज आपके साथ रहती है वो वालदेन की दुआएं चाहिए आपकी जो भी उमर हो चाहिए आप कुछ भी कर लें वालदेन की जो दुआ हैं वो हमेशा एक प्रोटेक्शन की तरह एक शील्ड की तरह आपके इर्द गिर्द रहती है तो अगर आपने अपने वालदान से कोई नराजगी है बातचीत बंद है या मेरी अम्मी मुझे नहीं समझती आप उनको समझाएं और कभी कभी मैं आपको बता हूं कुछ चीज़े वालदान नहीं समझते तो उनको समझाने की भी नहीं जरूराएं आप उनके इक अच्छा रिष्टा मिंटेन करें एक दोस्तो का रिष्टा मिंटेन करें गिसासा है लेकिन रिष्टा खराब मत करें उनके साथ आप एक अच्छे तरीके से रहें का अच्छा वग गुदारे क्योंकि मैं आपको बता हूँ मैं इस तरह के इतने लोगों को जानता हूँ जो इस नराजगी के अंदर जी रहे थे और अल्ला ताला ने वालदेन वापस बुला लिये और फिर वो रिग्रेट वो एक रिग्रेट जो है वो सारी जिंदगी का दिल में खलिश है वो रह जाती है तो आल्ला ताला किसी को भी इस खलिशते ना गुजारे अपने कोई भी रिष्टे हो बेहन भाई हो दोस्तों वालदेन हो कोई कॉलीग्स हो टीचर्स हो पड़ोसी हो किसी से आपका कोभी भी कोई कॉन्फरिक्ट रहो कोई बाचीत नहीं बनी हो ना रही हो बहुत दिन से बात नहीं की हो आज का वो दिन है कि आप बिला जिजग कॉल कीजिए दिल बड़ा कीजिए एक मैगनिट्यूट अपने अंदर लेकर आईए बड़ा पन लाईए कॉल कीजिए कि मेरी तरफ से मेरा दिल साफे सारी नराजिया खते हैं बताओ खाने पे कब आ रहे हो है कितना अच्छा रगएगा देखे एक अच्छा महसूस होता है जब आप किसी को खाने पे बलाते हैं लेकिन हमसे तो लोग वादा करते हैं हमें बलाते नहीं खाने पे तैस दौबतीरों अजरात आज के बहुत ही श आndar शो आपके लिए लैनप किया है डॉक्टर बलकी साथ हमारे साथ होंगी शेफ नौरीन होंगी फिट्नेस भी आपको दिखाएंगे और सिखाएंगे और जब फिट्नेस की हम बात कर रहे होते हैं फिट्नेस आपकी सेहत के लिए बहुत जाधा जरूरी होती अब वो फिटनेस है, वो सिर्फ फिजिकल फिटनेस नहीं होती, आपकी जहनी सेहत भी होती है, एक मैं आपको बात बता हूँ, बहुत सारे लोग हैं, जो कि आप देखेंगे, हर वाकि रोमियो की तरह उदास गाने सुन रहे होते हैं, उनके गाड़ी में बैठो कहीं, जो एक अच्छे गाने सुनेगे, आप दिन थोड़ा अपलिफ्ट हो, आप अच्छा मैसूस करें, अच्छे लोगों से मिली है, अच्छा वगग उतारी ताकि आपकी जितनी जहनी सेहत अच्छी होगी, उतनी आप और लोगों की जहनी सेहत बेतर रख सकते हैं, तो हमेशा खुश रहने की कोशिश कीजिए, और आज जब मैं आपको कार बाह बता चलू कि आपकी डाइट का इसमें बहुत जादा अमल दक्कल होता है, बहुत सारे लोग है जो कि ओवर रीटिंग करते हैं, उनकी जहनी सेहत वक्तन फवक्तन खराब होना शूरू जाती हो किते हैं, अभी ख एक हेल्दी लाइफस्टाल होना चाहिए, और हेल्दी लाइफस्टाल के अंदर आपकी फिजिकल फिटनेस, आपकी मेंटल हिल्थ, आपके रिलेशन्शिप्स, यह सब काउंट होते हैं, कहीं पे अगर कोई भी गडबड होगी तो आपकी सिहत खराब होगी, और हम नहीं च कियेगा, क्योंकि अगर टीवी का वालिम खुला हुआ, तो आपकी कॉल ड्रॉप कर दी जाएगी, खवतीनों अजरत, उसके साथ साथ, आज हम आपको यह भी बताएंगे, कि आपका, नहीं, इसके बाद फिर ब्रेक लेंगे, और ब्रेक के बाद, आपकी मुलाकात हम कराए अपने एक्सपर्ट से जो कि आपको फिटनेस से खाएंगे, और मिलते हैं आप से ब्रेक के बाद, असलम लेकूम, कैसे आप लोग ठीक हैं, मैं हुसामा एर्फान, और यह देखें, चेर, सभी लोग बैठते हैं, और ओफिस में काम सभी करते हैं, ठीक है, जो जो ओफिस मे बैठे में आज देख लें, गौर से देख लें, कि कोई श्क्यूज नहीं चलेगा, कि मुझे जो है, बहुत काम है, मैं अपने आपको तबजह नहीं दे सकती हैं, मेरे पास टाइम नहीं कर सकता हैं, यह नहीं कर सकती, तो यह देखिए, मैं भी आप करके दिखाऊंगी, आ तब से पहले तो आप जो अपनी चेर, आपकी जो है, वो सॉफ वाली चेर नहीं होनी चाहिए, यह हार्ड वाली इसलिए लेके बैठी हूं मैं, आपको पता चले, कि आपका पॉस्चर बिल्कु सीधा होना चाहिए, क्यूंकि जितनी सॉफ वाली चेर जो आज कर आ रही हैं हम बहुत एजी होके और इस तरह से करके बैठने हैं, वैसा नहीं बैठना, आप में बिल्कुल अलर्ट होके बैठना हैं इस तरह से, ताकि आपकी बैक फुल स्ट्रेट रहे और अगर बैक स्ट्रेट नहीं है, कोई मसला नहीं है, हम कोई कुशन, कोई ऐसी चीज जो जब आप ड्राइविंग भी करतें तो भी अपनी स्टीट को सीधा करके बैटें ताकि आपकी बैक स्ट्रेट हो और आपका पेन नहीं हो और आपका पॉस्टर सही रहे तो हमने क्या करना है कि अपने पॉस्टर को सही रखते वे कुछ ऐसी असान सान एक्सिसाइज कि जो आपको बहुत एनरजाइटिक कर दे क्यूंकि बाज़ वकात ऐसे ही होता है कि हम जो है काम करते करते इतने फैड़ अप हो चुके होते हैं कि हमें हमारे दिल नहीं लग रहा होता हम काम नहीं कर पाते और मज़ा नहीं आता काम करने में काम तो करते हैं लेकिन मज़ा नहीं आता तो हम उस जो है एक्टिव करने के लिए और उस मज़े के लिए क्या करेंगे हम कुछ एक्सिसाइज बताएंगे पानी तो सभी पीते हैं ठीक है आदमें हम पानी ही की ब ये नहीं कहना चाहिए कि इसे खवातीन करें, ये जी जनाब, जो हज़जाद बैठे में वो भी जरूर करें, ठीक है? क्यूंकि एक्टिव तो हर किसी को चाहिए न, एक्टिव होना तो हर कोई चाहता न, एक्टिव हो लेकिन उसके लिए क्या है? थोड़ी सी महनत करनी तो हम इसको प्रहम और फाइव मिनिट शाम में, तो कितने हैं, 15 मृंटिव हो गए तो 15 मिनिट दिन में आप, कभी भी इपने आपको दे सकते हैं ठीक है? ये ये ये, फुल स्टेच, फुल स्टेच, फुल स्टेच, लेकिन सामने देखिए कोई बैठा नहों, ख्याल से ठी कि हमने दूसरे सामने वाले को जो है तकलीव देनी है तो हम इसको क्या करेंगे हम इसको फुल स्ट्रेच करते वे इस तरह से अप एंड डाउन करेंगे और फिर इस तरह से ये और ये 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 भी करेंगे और इसको भी हमने 10 की कांटिंग से कर ले नहीं है 30 सेकंड के ल इसको और आहिस्ता इस्ता जितने स्लो मोशन में ये लेकर जाएंगे साइड में आपको उतना ये फाइदा देगी ठीक है ये ये और स्लोली स्लोली इसको हम तेज करते जाएंगे आपको लगेगा आप जिम में आएंगे लेकिन आप आफिस में बैठेंगे ठीक है आप देखिएगा कि जब ये आप एक्सराइस करेंगे ये कीन करें उसी वक्त आपके एनरजी इतनी बूस्ट हो जाएगी कि आपके बॉस कहेंगे आज क्या हो गया आज तो बहुत अच्छा आप काम करें तो आप चाहते हैं नशी ब Cartiff करना अपने आपको सहथ मन्द रखना कर जाते हैं तो यह पलीज एक्सा इस कीजिए और मेरे साथ रहें जो चुर्ज बतारी हूं रही हो मेरे साथ कीजिए अब मैं इसको नीचे रखते हूं इस तरह से और एक और एक्सा इस का थोड़ सा इश्यू होता है और यहां उनके जो है बॉड़ी डी टॉक्सिफाइग करना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी एक्साइज है नी को मैंने एक लेक को दूसरी लेक के उपर रखा इस तरह से बेंड किया और मैंने आपोजिट साइड वाला हाथ यहां प अग्छिए और थोड़के प्ल़ को पर रहे हैं इससे क्या होगा इससे क्या होगा कि आपकी बॉडी टुइस्ट होगी और जब आपकी बॉरी टूइस्ट होगी तो आपके जितने साइड के ऑरगन वो एक्टिव होंगे और एक्सेज्दीज कीड़नी जब केडिनी कितने फाइदे हैं जब आप लोग कर रहे होंगे आपको खुद अंदाजा होगा कि ये कितनी मज़े मज़ी एक्सराइज और बहुत इजी जो आप आफिस में बैठे वे करेंगे तो ये देखिए ये मैंने पीछे अपने सर को किया ये फुल बॉड़ी को ट्विस्ट करते प आपके होल बॉड़ी और आपकी साइट के मसल्स और आपका फेस आपके नेक आपकी फुल बॉड़ी आपकी इंवाल्व हो रही है ये इतनी मज़े के एक्सराइज है और ये किन करें कभी ऐसा होता है आप खाना काते हैं लेट नाइक शादियों से आते हैं आपका खाना आपका हजम हो रहा है और किस तरह से आप अपने खाने को पेट को हलका फिल करें कियूंकि जब भारी पन होता है तो आपका पेट इतना टाइट हो जाता है मेटवालिक रेट हाई आपके खाना you way bring करती हैं तो आपका कलर बहुत अच्छा होता है तो ये देखिए एक ही पोस के इतने फाइदे और वो भी आफिस में बैठके एक तो बहुत भी बहुत खुश होंगे आपकी हेल्फ भी अच्छी रहेगी और आपको फाइदे भी होने वाली है ये मज़े की चीज है के नहीं औ होप क्या आपको अच्छा लेगा और ये करते रहेंगे और जितना ही करेंगे मेरे साथ रहेंगे उतना आपको फाइदा होने वाला है और बस देखते रहेगा इसी तरह से मेरे और वीडियो थैंक यू सो मच अलापे वालकम बैक हावतीनों अजरात आप देख रहे हैं दे मॉनिंग स्टार एक बार पिर आपको शो में वलकम कहते हैं और अब वक्त वह जाता है कि हम इस शो की डोर दे दे अपनी किच्छन कुईन के हाथ में थैंक यू सफर सो वेरी मच आज जो हम बनाने जारे हैं वो है कुरकुरी भिंडी ठीक है लेडी फिंगर जो बिकुल हमारी खुबसूरत उमियों की तरह फिंगर्स की तरह लेडी फिंगर्स होती है तो वह हम बनाने जारे हैं भिंडी आज क्यों कि कुरकुरी बनती है के साथ खाते हैं कोई इसकी सिरे भिंडी की सब्सी बंती हैं लोगों के वह आ रहे थे कि प्रीज शेफ को हमसा बनाना से खा दें थोड़ी सी लाइक कृस्पी ओ क्रंची तो भिंडी बनाना सिखाते हैं, अच्छा मैं आपको एक और बार बता दी चलूँ, यह जो भिंडी थी मैंने सबसे पहले कुछ लोग कहते हैं कि काटने के बाद लोग धोते हैं, वह बहुत घलत करते हैं, जब आप लेकर आएं भिंडी सबसे पहले उसको वाश किया करें, उ सारे वाइटमिन्स खत्म हो जाते हैं, तो सबसे पहले सब्से को पहले दोलिया करें, इस तरह की सब्से को जिसमें लेस होता है, पहले दोके फिर आप इसको स्ट्रिप्स में काटने के बाद बिलकुल बिना दोएं, ठीक है, यह हमारी भिंडी है, मैंने 500 ग्राम भिंडी ल खीवी है, मक्कर इसमें वन टेबल स्पून जाएगा, जीरा पाउडर है, कुटी भी लाल मिर्चे है, नमक है, राई दाना है, मेथी दाना उसको मैंने मिक्स किया वह है, अच्छा यह हल्दी का पाउडर है, चाट मसाला है, और यह है अनार दाना, यह इसके अंदर अड़ होगा, ठीक है, कडी पते हैं, हरी मिर्चे हैं, और थोड़ा सा हमारे ज culinary है, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगे, सबसे पहले मैं करूँगी, बिंदी को डीफ्राइ, पैले करें गणित बंकाल लेंगे, उसके बार फिर मैं शरीन कर लेंगे, उसके बार फिर मैंस का मसाला अजय डालेंगे आप लोग मेरम। बीफ्की होंगी और्लकी आज बढ़िकी अच मत कीजिएगा वना यह पानी छोड़देगा. इसको हमने बिलकुर crispy करनी है, क्योंकि इसका मज़ाई crispiness पर आते हैं, क्योंकि हम जब इसको strain करेंगे, जब इसको निकाल लेंगे अलग से, फिर हम इसका जो तड़का एक तरह से तड़का बनेगा, वो हम इन भिंडियों के उपर आट करेंगे, यह बहुत मज़े की बनती है अच्छा इसी के साथ आप लोग क्या कर सकते हैं, भिंडियों के करेले होते हैं, हम करेलों को भी अच्छी तरह दो के पानी में भिगो दें उसको ठीक है, ताकि निकल जाए नमक के पानी में भिगो दें और तो उसका करवाहाट निकल जाएगी फिर आपने उसको slice करना है, इसी तरह आलू को भी आपने slice करना है, तो इसी तरह से आपने इसको नमक डाल के हलका सा भिगोएंगे, तो फिर वो कड़वाहट उसकी निकलेगी फिर आप इसको डीफ्राइ कर लीजेगा, तो वो इतने बिल्कुल इसी तरह भिंडी की तरह वो क्रिस्पी हो जाएंगे, उसको डी-fry करके निकाले, आलू के चिप्स काटले जैसे फ्रेंच फ्रैइज होते हैं, उसको आप डी-fry करके निकाले, फिर उसके बाद आप इसका तड़का बनाएगा, तड़का इसी तरह बनेगा, जैसे मैं भिंडी के साथ बनाऊंगी, आप ने डी-fry कर लिये आलू को तड़का बनाके उपर से उसको डाले, फिर आप लोग खाएंगे, आप लोग दुआई देंगे, इतनी मजगी यह वाली सबजी बनती है, आलू की और उसकी करेले की, बस इंको डी-fry करना है, बिल्कु जैसे देखें, यह क्रिस्पी हो रही है, और अगर आप लोग इसको करेंगे, क्रिस्पी नहीं होगी, क्योंकि वो लेस छोड़ देगा पूरे ओल में, तो पहले दोले फिर इनको काटके फिर आप इसको बिल्कु डी-fry करें, इस तरह से डी-fry हो रही है, क्योंकि कुछ सबजी यह बहुत मज़े की लगती है, अगर आप लोग कभी इंडिया इंडियन रेस्टांट में, मैं भी कुछ अर से पहले दुबई गई भी तो महां पर मैं मिंट लीफ गई थी एक रेस्टांट है, मिंट लीफ के नाम से तो बहा पर कुरकुरी भिंडी थी, इन लोग ने क्या किया था पहले तो चावल इन लोग एक पूरा प्लैटर आय था सबजी कहा है, उसमें भिंडी थी उसमें टुरही की सबजी थि तो शीकिसम की डाले थी तो यह जो बिंडी तो बिल्कुल लंबी-लंबी फ्राई करके रखे हो थी इतनी बड़ी-बड़ी फ्रेश बिलकुल और उन्होंने उसको डी-fry किया थी, साथ में मिर्चे जो हरी मिर कि अपको बताया है क्या किते आलू के साथ ये फ्रेंच राइज डीप फ्राइज के बिल्कुल कृस्पी तो ये इनो ने अलग से एक बोल बनाया था इसका साथ में एक डिप था मिलाब डिप करके उसको खाएं और इतना लजीज था कि मैं आपको बता नहीं सकती कुछ चीज से तनी मज़े की होती है हर मुल्की रेखें अपनी स्टाशियालिटीज होती है हमारे मुल्की अपनी स्टाशियालिटीज है इंडिया की अपनी है मौरोको की अपनी है सुच जिलिन की अपनी है फ्रांस की अपनी मैं सब की अपनी अपनी एक कजीन है तो सब के डिफरेंट कि आपको नहीं बता सकती वो टेस्ट अभी ता किसा लगता है मुह में है लिट्रिली बहुत मज़े का खाना था और यह सब इनके अपटाइजर्स होते हैं आप थोड़ा साप बॉइल राइस रख लें साइड में और आपनी क्रिस्पी सब्जियां रख लें एक डिप रख ल क्रिस्पी होती हम असका मसाला तियार करते में एक थोड़ी सी खिल्की कर देती हूं हम आजाते अपने मसाले की तरफ अच्छा इसमें हम डालेंगे यह 1-1.5 चमबच में पाद मक्षन है ठीक हम इसमें यह एक आट करेंगे यह मने से मक्षन एट किया तीके मक्षन थोड़ा से हमने इसमें आट किया एक से टेबल स्पून हम इधर ये बिंजियों को भी देखते हैं फिर हमें इसमें से इसका थोड़ा सा ओई निकालके मैं इसमें आट करूंगी ताके बटर एन ओई का बहुत अच्छा रोमा आता है ये हमारा हो गया इस से इसथिकर से इस हमारा बटर मैल्ट गया है ऑचा थोड़ा सा में से ओई इसके इंदर एड़ करूंगी इस तरीके से इसका शाइब आट एक अप्रों आट और एक नविदू इसमें डालेंगे चॉप्ट गार्लिक है और ससाथ इसमें जाएगा यह जीरा है एक से 1 तेबल स्पून, यह मैं इसमें आट किया, चले हम इतने आज़ाते हैं, अपनी भिंडी के देखें, कितनी क्रिस्पी फ्राय हो गई, आप लोग देख सकते हैं, यह कितनी क्रिस्पी हो गई है, बहुत मज़ेदार, जिसे कहते हैं, अच्छा अब हम इसका जो है न फ्ल चले जी हमारी फ्यास ब्राउन और लस्तन जीरे के साथ, हम इसका चूला बन कर देते हैं, और यह आगया, श्पाइडर, चले जी, इसको भिंडी को आप निकाल लेते हैं, देखें, इस सरह की कृस्पी फ्राय हो गई है, यह हम इसमें निकालेंगे इस बिंडी को, और ये तो कितने भी आप एक किलो दो किलो भी बनाईंगे ना पता नहीं चले खाने में करिस्पी का जब ही क्रिस्पी होती हैं वैसे तो आप ठालन बना या कुछ भी बनाएं वो तो इतना मज़े का नहीं लगता लेकिन यहाली भिंडिया आप जब खाएंगे यह आप एक किलो डेड़ किलो भी बना लेंगे तो पता नहीं चलेगा, I'm telling you, यह ऐसे खतम होगी, जटपट खतम होगी, चलें जी हमारी प्यास फ्राइब इस खमने फ्लेम उफ कर दिया, समझे एक तरीके से यह मैं तड़का आट कर दिया, चलें ते हमारी प्यास फ्राइब जलते हैं चोटे से ब्रेक पर कहीं जाएगा नहीं, we'll be right back. चले जी, welcome back, ब्रेक पर जाने से पहले मैं इसमें प्यास लसन एट किया, जीरा एट किया, अब मैं इसमें डालूँगी, यहम थोड़ा सा स्लो कर देते हैं, अब मैं इसके ने डालूँगी, यह कडी लीज हो गए, ठीक है, यह इसके तो काली मिर्च का पाउडर इसके पानी हम आट करेंगे, लेकर थोड़ी देर में थोड़ा में चूला पारूँगी, फोराण पानी नहीं डालूँगी, बनना यह बल्कुछ चंचंचंचंचंचंचंचंचं बोलेगा, अच्छे यह अनार दाना, यह सके अंदर एट होगा, एक से और चीनी, हाफ ती स्पू और ये पानी ठोड़ा सा एड़ करेंगे हम की कट जब अप Means इसमे जाएगा यह साथ मशाला अरैं वन टेबल स्पून चाट मसाला जाएगाई यह राई धाने चाने राइ दानस में जाएगा, कुटी भी लाल मिर्चे इसमें जाएगी, ठीक है, और ये लीमू का रस इसके अंदर आड होगा, अराउंड वन से तीन से चार टेबल स्पूल, ठीक है ये लीमू का आड होगा, इसमें रस और ये हरा धनिया, वह एक से डेर चम्मच चॉप करके हम वन टी स्पून, क्योंकि हमने इसमें चाट मसाला भी आट किया है, एक तरीके से ये तड़का टाइप बनता है, जो कि भिंडियों के उपर सर्व होता है, इसको हम थोड़ा सा हलका कर देंगे, ये हो गया, चले हम आते देखें इसकी तरफ, ये हमने सलात के थोड़ी से पत अधिया साबोट कभी मत डालेगा, वरना ये फटेंगी और फिर डाड इसमें हमफुल फॉर हेल्थ, इन चीजों का बड़ा ख्याल किया कीजिए, जब किचिन में सारी हाजर्ड हो जाते हैं, तो इन किचिन में ज़रा ख्याल किया कीजिए, और खाने को कभी खुला मत जब का अधिया तो बिलकु धके फ्रिज में रख दें या फिर इन ही को ठके किचिन में रखें लेकिन तभी खाने को खुला मत छोड़ें, चले जी यह हमारा तरका भी रेडी है, देखें कितना च्छा लग रहा, इसकी खुजबू बहुत अच्छी आ रही है, और आप लो में इसा डिफ लीड़ें निकाल दिया, या आपके सामने ही है, फिर मैंने वह खङले घ्लए, बटर डाला, जेरा, हरी मिर्चे डाली, अनार दाना मैं इस में अट किया, और आपका लसन आट किया, कुटीवी लाद मिर्चे, काली मिरच का पावडर, हाफ टी शपूंचीनी शकर वो मैंने इसके अंदर add करी और राई दाना मेथी दाना मैंने इसमें add किया और यह इसका तड़का ready होगा और एक छोटी प्यास slice करके हमने इसमें add करी और यह हमारा तड़का ready हो गया अब देखें यह हमारा तड़का ready है अब हम क्या करेंगी जो हमने भिंडियां fry करके रखी थी हम इसके अंदर ड़ देंगे हैं ठीक है हमने ने हमें इसमें बिंडी आट कर दी और अब हमने इसको हाइप पे जल्दी आफ नहीं करना है हमने इसको जल्ली-जल्दी पकाना है ताके कृस्पिनेस अपनी खुए नहीं अचने जी यह हमारी कुरकुरी भिंडी भी रेडी हो गई है प्लीज आप लोगे ट्राइज जरूर कीजेगा और मुझे फीडबैक दिया करें आप लोगों को मेरी दिशेज खाने कैसे लगते हैं और आप लोगी कोई फर्माईश है तो वो भी बताए करें मैं इंशालला वो पूरी करूंगी और आप लोगी जो स्पैशियालिटीज है वो भी आप मुझे बताएगा तो वह अपने अपना वह आप लोग हमाई साथ आये मुझे जॉइन कीजिए मैं साथ किचिन में आप लोग को किंग भी कर सकते हैं आप लोग की किचिन यह आप ही लोग के लिए है चलें जी देखें यह हमारी कुर्कुरी भिंडी रेडी हम इसको कर देते हैं सर्फ हम इसके उपर करेंगे सर्फ इसको देखे, कितनी अच्छी लग रही हरी मिर्चे हरी हरी बहुत अच्छा सा टेस्ट आरह है इसका लग रहा है, बहुत मज़े का होगा क्यूंके ऐट कैचिंग तो बहुत लग रहा है यह हमारी कुरकुरी भिंडी रेड़ी है अच्छा मैं तो उसको ऐसे ही खाती हूँ थोड़ा सा राइता ले ले दही का राइता बना लीजे उसके साथ डिप करके खालीजे और या फिर चावल के साथ खालीजे ब्रेट के साथ खालीजे रोटी के साथ खालीजे हर एक के साथ यह बहुत मज़ेकी लगेगी यह हम इसको यहां रख देते हैं, और हम इसको और निकाल देते हैं, चमचा मुझे चाहिए यह वाला, यह इस तरह से यह, क्योंकि यह सारी चीज़े जित्ती भी हमनों रेस्टाउंट में जाते हैं, कहीं भी बाहर इंडियन रेस्टाउंट में, यह एजर आपटाइजर के त बहुत मज़की लगती है, च चने जी, हमारी भिंडी भी रेड़ी होगी, और जो आज का लोट शेंडिंगि बहुत हो जो आगर प्रोग्राम में सोता है, तो यह daily YouTube पे upload होता है, यह वाला program हमारा, daily upload होता है यूट्यूब पे, तो आप लोग वहाँ से भी यह recipe ले सकते हैं, जिनकी यह miss हो जाती है, और यह daily program आपका page पे भी upload होता है, यह daily repeat होता है, रात के एक बजे, और शाम को 6 बजे repeat होता है TV1 पे, तो आप लोग देख ली जगा, अगर आप लोग अभी का, यह miss हो जाए, क्योंकि लोट शेडिंग आज़ बहुत हो रही है, चलें जी, हमारी भिंदी भी रेडी हो गए, अपलों को पसंद आयोगी, अब चलते हैं, छोटे से break पे, ब्रेक से ऐसी वापस आते हैं, देखते हैं, असफर के पास कौन से amazing guest है, कराची से एक इनका बड़ाए, इनको तकरीबंड़ साल पहले पी लिया हुआ था यरकान, उसके बाद इनकी तबियत सही होगी, लेकिन कहते हैं, मैं अभी भी खाने पीने से बहुत जादा डरता हूँ, तेल बिल्कुल, मैं यरकान के दोराने समाल करने से डॉक्टर ने मना किया हुआ था, मुझे गाजर और मूली खाने का बहुत जादा मश्वरा दिया हुआ था, अब सेहल्ट मन्द होने के से सिखा था, और मैंने सब को बिताया, बहुत फर्ख पड़ता है, गुलाब की ताजा पतियां लेके खुद आपने सुकाना है, बजार से गुलाब की पतियां नहीं लेना, गुलाब की पतियां, सौफ, मक्को, कांसनी, उंट कटारा, ये पांच चीजे हम वजन पीसकर कप में डालिए, खुब खौलता गरम पानी डालिए, इसको थोड़ा इंफ्यूजड होने दीजिए, ये आप पीजे सुबह शाम, जिगर के तमाम अमराज में बहुत अच्छा है, हैपिटाइटिस A, B, C, में भी अपनी अदवियाद के साथ आप ले सकते हैं, तो इसका ज मूली बहुत चीजों का इलाज है, मूली के जो ताजा पते होते हैं, अच्छे कुछ लोग इसको मित कहते हैं, लेकि मैं कहते हूं कि किसी भी चीज से अगर आपको फर्ख पड़ता है तो जरूर कीजिए, ओ आप जो है ना, अगर आप कैप पहनते हैं, कैप में डाल दीज या वैसे ही आप यहां रखा कीजिए, रात को सोने से पहले, दूसरा वही पते जो है, उसको अच्छी तरह धोकर साफ करके, नहीं रखा वा नहीं, दूसरे मूली से, वो जरूर इस्तमाल कीजिए, जिनको भी जिगर के अमराज रहते हैं, उनको बहुत फर्ख पड़ता है एक और चीज, कि मूली का, जैसे वो करके न, कदुकश करके, अपनी जिगर की तरफ रात को बान दीजे, सुबा उठेंगे तो आप देखेंगे कि वो जो कदुकश करके आपने बानदा है, वो पीला-पीला सा हो गया होगा, तो वो फेग दीजिए, जब तक मूली का सीजन हो ये वाला अमल जिनको भी, हैपिटाइटिस A, B, C, कुछ भी है, कोई भी जिगर के अमराज, इवन पैटी लिवर है, वो भी कीजिए, उनको बहुत फ़र्ख पड़ेगा, अच्छा, रॉक्सावा, ये मिस्स अलमास ने सवाल किया है, लहौर से, अच्छा, हमाईसाद आ क्या ह Państwo、 आठी हो कहा हम अलेकूम, अलेकों च्छा, ड्रस हो मिरा मसला है कि मूझे बहुत ज़र्ख ऴृधल को लाकुरिया है, जिसमें बहुत ज़र्ख रहता है, जिसमें बहुत ज़र्ख रहता है, वो जशाद रिखले की ऐ, उनको से, ऐक हिन खार, याडन आइसादा ने क नु पर ने कितो अर्शा किय दंदा किया कि एक माँ में कोई Fाइधा नियुका आप में जिए लूगा है उसके साथ आपने किया करने दोने चने खाने है नारियल का पानी पिना पिना है या नारियल का किस्तेमाल करना है कैल्शिम ज़ादा जैसे दूद्ध, हल्दी वाला दूद्ध पीजे, कुछ लोग बोलेंगे वो गरम होता है, अगर आप लिकोरिया है तो कैसे इस्तमाल करें आप इस्तमाल कीज़े, आपको फर्क पड़ेगा, आपको सलाजीत का इस्तमाल करना है, उससे भी फर्क पड़ेगा, वो high source of minerals है, ठीक है, जो आपके जिस्मानी दर्दे हैं, उससे फर्क पड़ेगा, और अपना vitamin D3 भी चेक करवाई है, ठीक है, इन अदवियात के साथ वो भ आपको खा जाता है, और खावतीन क्या करती है, पंदरा दिन करती है, वो कहते हैं, बस आप सही हो जाना चाहिए, नहीं तो या एक महीना, आपको कम असकम, कम असकम, छो है ना, छे महीने से साल तक करना है, अल्ला की हुकम से इन्शालला फर्क पड़ेगा, उसके साथ आप को परहेस करना है आपने चीनी और चीनी से बनीवी चीजे नहीं खाने ऑने हम बिलकुल नहीं खाने हैं तो बहुत ज़ादा फुर्कपड़ 될 का उर्ख को जो है ना अगर देसी मुर्गी आप इस्तेमाल करते है ठीक है रात को मुर्गी और चावल ये दो चीजे नहीं खाने तो इंशाला फर्क पड़ेगा अच्छा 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 ये मिसेज अलमास ने सवाल पूछा है इसलामबाद से इनके बच्चा है कि मेरा जिसकी उमर तकरीबन साड़े तीन साल है वो कभी भी खेलने के लिए बाहर जाता तो मिटी खा के आजाता है जिसकी विज़ा से उसका स्टमक अपसेट है जी पाइका बीमारी है जिसमें जो चीज आपके अंदर नहीं होती ना वो चीज आप कुद्रत से लेते हैं आप चल्शिम चेक कराएं और इसको कलोंजी शहद में मिला के सुबह खाली पेट दीजिए सहीं लॉंग का पानी दीजिए कुछ बच्चे होते हैं इसकी बहुत सारे रीजन्स होते हैं साइकलोजिकली भी बच्चे क्या करते हैं कि वो डरेवे होते हैं खौफ में होते हैं मा का जो है ना डुपट्टा चूसते कुछ माएं जो है उनको बच्चमन से आदर डाल देते हैं अपने बालों से खेलने की और वो फिर बाल खाना शुरू कर देते हैं कुछ लोग क्या करते हैं कि दीवारों पर जाकर ना जो आपका पेंट होता है वो निकाल के खाते हैं कुछ बच्चे मिट्टी खाते हैं चौक खाते हैं जो दी जाती है जो बच्चे में मिट्टी खाने की आदत होती है तो अभी जितनी चीजे मैंने बताई है वो आप कीजिए अच्छा वो कोई दो दिन तीन नहीं कीजेगा बच्चे को कमस कम महीने बर दीजेगा इंशाला उनको अच्छा अच्छा लिए छाइब के बाई बहुत बड़े बड़े बिगाईब के अच्छा बाई बंस्याइब के अच्छा वेखान हो भी बहुत बाईब मसाइल हल हो सकते हैं, पानी का मसला दुनिया में हल हो सकता है, जो एना चाहियां जाने में मुश्किल होती है, लेकिन नामुम्किन नहीं है, असल में क्या करते हैं, हम जो क्रीम लगाते हैं, वो हमारी सुपरफिशल लेयर जिनके एपिडेमिस को डेमज कर देती हैं, उसके ब इलाज में आपको टमाटर का जूस भी आप पी सकते हैं, अब कुछ यूरिक ऐसे जिन की बढ़े वह वो बोलेंगे, हम टमाटर कैसे इस्तेमाल करें, छिलका उतारें, बीच हटाएं, वो टमाटर आपके लिए जो है वो आपके लिए फाइदे मन साबित हो का, लगाने के लि अजिसे लोगों को जोनेों तो क में आपके लिए को मिलाना उन्हों कुनों है क्याना जियूा वा ईला 14,000 नुदा का मुझा भर्म लिए मुझा कि यूतिया आप जियूं आपके लिए मने कुछ उर मिलाना साफेर्ए डेला लाथ कि उुस नग्हा ना है, वो आपकी रिचि मैंने आपको कैल्शियम का बता है वो सब आप कीजे आईरन सीरप पीजे लेकिन उसके साथ उश्वा मगरिबी लकडियां होती है यह इतना सा टुकड़ा लकडी का कूट कर खौलते गरम पानी में डुबो के रात को रख दीजे सुबा खाली पेट उसको पी लीजे आहिस्ता आहिस्ता आपको फर्ख पड़ेगा यह याद रखिएगा और आपको क्या नहीं लगाना बिग नो किस पर है आप लीमू नहीं लगा सकती आलू का जूस नहीं लगा सकती बेकिंग पॉर्डर नहीं लगा सकती आप बरफ डायरेक नहीं लगा सकती यह चीजे चाहियों वाल अगर आपने फॉर्मूला क्रीम इस्तमाल नहीं की है तो अच्छा वक्त और जाते एक छोड़े से ब्रेक का डॉक्टर साहब हमाई साथ है मिलते हैं अपसे ब्रेक के बाद वेल्कम बैक हवतीनों हजरात आप देख रहे हैं दे मॉनिंग स्टार एक बाद फिर आपको शो में वेल्कम कहते हैं डॉक्टर बलकीस हमाई साथ मौजूद है डॉक्टर साहब यह रहत साब ने सवाल किया है इसलाम बाद से और यह पूछते हैं कि मैं इनकी उबहर है तक्रीम पैंतरस साह और इन्होंने लिखा है कि इनको बैटे-बैटे एक दिन यह टेलिविजन दे अच्छा देखे है इस फ्रोक के बाद एक्सराइज बहुत जरूरी होती है और नेच्रो पैथी में ना जब इस ट्रॉक हो ब्रेंस्टोग जो जैसे ब्रेंस्टोग का है ना तो उसके लिए जब आपको फालिज आम अलफाज में कहते हैं कि फालिज हो गया फालिज के उस पे उनको बहुत फर्क पड़ा वो अपने हल्दी लाइफस्टाइल की तरफ आ गए ऑल्दो कि उनको पांच से छे मेने लगे लेकि बिल्कुल सही हो गए नुस्खा ये है कि आपने कभूतर लेना है कभूतर को जिबा करके उसका जो ब्लाड है वो वर्टिबल कॉलंप पे लगाना है, गर्दन पे लगाना है सर पे अच्छी तरह लगाना है और उसी कभूतर को पका के जिसे उसको यखनी बना के दीजिए यकीन कीजिए, तीन दिन दीजिए बहुत फर्क पड़ता है, हलाल है कभूतर खाना तो इसके बिलकुल इस्तेमाल कीजिए, इससे बहुत ज़्यादा बच्छत होगी, अब अगर नहीं किया तो खरगोश, अब मतब कि काफी अर्सा गुजर चुका है, सरदियां आएं जिनको भी स्ट्रोक हुआ है, वो खरगोश का सूप बना के पीजिए, उससे बहुत फर्क यह कुछ ऐसी आयरुवेदिक रेमेडीज हैं, जो आपके ब्लाट क्लॉट अगर हो गया है, तो उसको खतम करने में नाच्रली आपकी मदद करता है, जब ब्लाट सिरुकलेशन अच्छी होगी, तो हाथ पाओं जो पैरलाइस पार्ट है, वो सही होने में मदद होगी, और जो है न फिर आग का तेल, जैसे आग के पत्तों को तिल के तेल में पका कर इंफ्यूस्ट करके उसको उतार लीजिए, जितने पत्ते डालेंगे उतना अच्छा है, उसके बाद उसमें लॉंग का एसेंशल ओल, मिसाल के तो अगर आपने 250 ml लिया है, तो उसमें 10 ml लॉंग क एसेंशल ओल, 10 ml, दारचीनी का एसेंशल ओल, मिक्स कर लीजिए इससे, और फिर इसमें 50 ml तारपीन का तेल डालना है, इतना जबर्दस फालिज के मरीजों के लिए ये ओल तयार हो जाएगा, इसकी मसाज कीजिए, इससे फर्क पड़ेगा, फिजियो थेरपी कराईए, अल बहुत फर्क आएगा, जगली का भूतर का ब्लट लगाना है, उसके निदे कुछ चीज, कुछ भी नी, कुछ भी नी, सिर्फ ब्लट, देखे उसको जिबा ऐसे करें कि कोई ऐसा प्याला वगरा रख लें कि ब्लट उसमें आज, ठीक है, बहुत जबर्दस नुस्खा है ये और इसका फाइदा हमने अपनी फैमिली में देखा है, और सेर पर गर्दन, पूरी लगाना है, और फ्सका नौफेमिली में लगाना है और तीन दिन जडिन, दूसरे दिन लगा बतार, आक मरीज ठीक होझाईगा, इतनी जल्दी यो जड़िज मूरीज ठीक हो जाएगा, आ लेखने से बात किरवाई जी बात कीजिए जी इसलाम ले ड्साब लालेकुम असलाम करें अलाहम थेख ठाक दमासा बूटी? देखे वो blood purifier है, बिल्कुल सही है, उनको जो viral warts हो गए न बिटा, तो वो फेलते चले जाते, दमासा बूटी हर मर्ज में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप चासकों के बीच के साथ ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन देखे, सफाई, निफ से माने, पसीना नहीं आने दे, और जो दवा जो चासकों के बीच बोले हैं, वो नहीं छोड़े हैं, और दमासा बूटी भी इस्त के वो उसे ना जो रूटीन है वो तगी रहे अच्छे देखे मेनोपॉस जब स्टार्ट होता है तो आपको कैल्शम की जरूरत जादा पड़ती है और फिर मूट स्विंग बहुत हो रहे होते हैं तो उसके लिए कैमोमाइल टी बहुत अच्छा है अद्रग का कहवा बहुत अ और उसके साथ जो है ना जो नट्स वगएरा है अपना घुजा बिल्कुल जैसे आप खा रहें आप खाईए कैमोमाइल टी पीजे ताके मूट स्विंग से वो सही हो जाए इवनिंग प्रिम रोज ओईल है उसका इसका इसका इसकी टी अगर आपको मिलती है तो यह बहुत इस्तमाल कीजिए इन्शालला इससे फर्क पड़ेगा जो मेनोपोस का जो एक अर्सा है वो आराम से गुजर जाएगा ठीक है ठीक है बुजारत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए कवदीनों अज़राट डोकर साब हम आसाथ मौजूद है हम ले रहें एक छोटा सब्रे कि मिलते हैं अब से थोड़ी सिदे वेल्कम बैक आप देख रहें दे मौनिंग स्टार डोक्टर बिलकी समय साथ मौजूद है डोक्र सबाच क्या रेमेडी बता रहे हैं अच्छा वो रेमेडी बताने से पहले जो मैंने ब्लैक को होच का तो बहुत सारे लोगों को होगा कि वो मिलेगा नहीं तो होमेपैथिक में इसकी दवा मिलती सीमी सी फुगा तो आप उसका विस्तमाल कर सकते पुटेंसी बता देती हूं 200 की पुटेंसी में फाइफ ड्रॉप्स वन सदे आप ले लिया ले लिया कीजिए जिनको हॉट फ्लेश होते मूट स्विंग होते हैं और वो मेनोपॉस में हैं तो उनको बहुत फर्क पड़ेगा मैं आज बता रही हूँ पिछले हफ़ते बता रहे थे टाइम ने मिला unwanted hair के लिए मेरी नजर में सबसे बहतरीं remedy है जब बच्चा पैदा होता है ना उसके बाद से ही आपने जो unwanted hair है उनके उसको खतम करने के लि है यकीन करें उससे बाल जो है बहुत कम हो जाते हैं और बॉडी के बाल जो है जो आपको नहीं पसंदीदा बालें वो खतम हो जाते हैं अब आ जाते हैं कि रुए को हम कैसे खतम करें तो रुए को खतम करने के लिए आपने लेना है हल्दी और लिमू सही है इसमें पेस्ट बना लें अगर यह पेस्ट नहीं बन रहा तो थोड़ा सा चावल का अटा इसमें डाल दीजिए जहां आपके यह साइट पार्ट्स पे रुआ होता है हाथ पे रुआ होता है पेशानी पे रुआ होता है इदर रुआ होता है उस पे आप इसको लगा लीजिए जब इस सूख है तो ऐसे से करके जाड लीजिए आपने जंग नहीं करनी जितनी चीजे निकाल सकता है ठीक है नहीं निकला तो कोई बात नहीं मतब आप दूसी दफा कर लीजिए का और जो सबसे बहतरी नंबर वन हमारी हर्बॉलिजी में जो रेमेडी है वो है कुर्तुम के बीच का बीच का ओए बहुत मुश्किल से मिलता है कुर्तुम के बीच मिल जाते हैं ये देखे इस तरह होते हैं सेहे जैसे लीमू के बीच होते हैं शुमसभी के बीच होते ये भी उसी फैमली से तो इसी तरह कि आपको बीच MILLlas 192 बीच मिल जाते इसको पीस कर पॉडर बना लीजि उसके बाद आपने जैसे सुबा किया है तो रात को ये लगा कर सो जाएगे आहिस्ता आहिस्ता जो आपका मोटा बाल है वो आहिस्ता आहिस्ता खतम होगा वैक्सिंग और प्लाकिंग जो भी आप करते हैं बाल खतम करते हैं उसके बाद आपने तीन दिन लगातार लगाना है तो आप देखेंगे कि आपका unwanted hair है वो आसे-से खतम होज़ेगा मगर यह किसके खतम नहीं होंगे जिनका testosterone level बढ़ावा होगा male hormones बढ़ेवे होंगे polycystic ovaries होगा या prolactinian के hormonal imbalance तो hormonal imbalance के लिए internally इलाज कराईए externally इन चीज़ों का इस्तमाल कीजिए तो आपको फर्क पड़ेगा अमे कुलसूम ने पूचा है कि आखों में शेहद ढालना किसा है अगर असली है तो बहुत अच्छा है अगर नकली है तो फिर खेर-मन है यह भी बड़ मसला है यह भी बट मसला, कि डॉक्त बिलकी जिसना आपका तालोग नौड़न अरियास है जब आपका नौड़न एरियास जा रहे होते हैं तो हर मोड पर लोग खड़े होते हैं खुदरा उनसे शाहद नहीं लीजेगा जितना वह आप जजबात से खेलते हैं ना शाहद ही कोई खेलता है तो जोड़न बतारी है वह बहुत माज़रत के साथ मैं अपने उन भाईयों को भी बोलूँगी प्लीज आप चिटिंग ना करें तो बहुत रहे हैं और भाईयों को यह जांगा गए उनलगोगी तो असली शहयत को लिए किस हमसे बाईयों के साहँ है खरया है तो अप्लेका ऑगाले जिए जो जाड़ने अच्छेजए खरया हो खरया अब दो भी बाईयों करते हैं तो आप तो अपने तह रहे हैं गोगी तो बाईयों को भी मिल दूँजा हाँ, प्लीज, हाँ, चोटी मक्ही का लगावा, जो बहुत सारे लोग हैं जो कि एक ट्रडिशनल ली शुर्मा लगाते ही रहते हैं, क्या शुर्मा लगाना भी आँखों के लिए बेतर है, देखे शुर्मा अगर सही है तो बहतर है नहीं तो आप घर में बना ले लिए सुर् को बिलकुल पीस कर, मतब के कपड़चान करते रहें, बिलकुल सुर्मे की तरह बन जाना चाहिए जैसे मेदे की तरह बन जाना चाहिए आपका सुर्मा तायर होगी आँखों मेलागा अच्छा और उसके निस्व टिपनों के हर चीज का इलाज एच है दूसरा का जल आपको करें हो अफम洪ासा बेहतरीन काजल बन जाएगा नेच्रल काजल जो और बहुत है है अ उर्गनिक आजाल काया में काजल में आप subject हैसे आप अगर करते हैं कि यह और ने करते हैं कि यह स्कूना देह कि अजी एगोला तो जूमा करते हैं वो आपका सुर्मा एग आप जाग आप सारा की कॉल है पंजाब करना चाहिए है अच्छों के अच्छों के लिए अच्छों के लिए अच्छों के लिए बहुत अच्छों के लिए अच्छों के लिए बहुत अच्छों के लिए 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 बहुत अ इनको अखाडे में अच्छति करें ना, मैं में अपने पेशन्ट को यह ही कहती हूं कि अगर यह अक्टिव है, बैठा नहीं रहता इसमें कोई कमी नहीं है, शरार्ते इतनी है कि हमें अक्टिव करके हमारी एनर्जी खतम कर देता है, तो क्या ज़रूरते मोटा करने की, वो अपना सारी एनर्जी कंस्यूम करें बहतरीन है वो बच्चा, ना उसमें आयोटीन की कमी है ना दुसरी चीजों की कमी है अश्वागंदा अजगन नागोरी अराम से मिलने वाला पॉडर है उसको पीस कर पॉडर बनाके वन फॉर्थ टी स्पून बच्चों को दूद में डाल के दीजे हम इतने एनर्जी ड्रिंक्स देते इतनी सारी चॉकलेट की चीजे देते उससे तो कहीं बैतर है के आप मैं तो को डाल के दीजेए मिस्री की वज़ा से थोड़ा मीठा भी हो जाएगा बच्चे जो एना पीले तो बहुत अच्छा है एक ट्रिक में माबाप को बिता देती जो देना चाहते क्यों कि अश्वगंदा थोड़ा थोड़ा रहता है आपने क्या करने आपने दो चमश दूद म पहले वो पिला दिया उसके बाद उसको मीठा दूद दे दीजे के भई पीलो इस तरह बच्चे काबु में आते क्योंकि आज कल के बच्चे हमारे माबाप है हम उनके बच्चे है कि इतनी दिल से निग लिए डॉक्टर साब है कि डॉक्टर साब बता है जो शुगर के ना तो वो नहीं कर सकती हो नहीं कर सकती है नग्त सब्सक्राइब को बहुत सब्सक्राइब कर से दिल से दिल्देयर करते ना कि जाता है वेलकम बैक खवतीन आजरात आप देख रहे हैं देखे देख रहे हैं ते बॉनिक स्टार एक बाफिर आपको शो में वेलकम कहते हैं और आपकी मुलाकात कराते कहरी बहुत जबद अशानदार पाकिसानी से जो के बहुत ही मुखतलिफ काम करती हैं हाउस अफ प्रॉशे से इ अलेकुम शामालेकूल कैसे हाँ से बाफिर जाया आपने बिसनस बैसे स्टार्ट किया अब जाती है कि गछाहिने बात इसम्मान जिए और आफ्र बाटू करे नौच यह अच्छ एक यह सौनिस नहीं है और अभी मैने पर दोमनेश पहले यह स्टार्ट किया कि है कि मतलब जै अपर यहgesetzा. मैं मनें तो तीन citing एक्सिपेट किया है ताकि आप अपनेस्किल्स को कि किस तரहů अपनेस्किल्स को उसके हो, ब किस तरह अपनेस्किल्स को यूस्स करते हुए. है अपनेस्किल्स को यूज़कर आप क्यों आपको शॉक था शुरू से जी मुझे शॉक था एक्चिली पहले मतलब यह होता है कि छोड़ा होता है सिस्टर कजन बनाती थी वह सिस्टर को बहुत ज्यादा मतलब बना कर देती थी तो आई वस आसके कि मैं मुझे बस एक चीज सिखा दे आप एक उसका टांका सिखा बाकी मुझे छोड़ा है तो फिर मैं इस तरह से मुझे शौक हूँ और मैं बहुत मतलब बनाने लगी फिर उसके बाद अब यह काफी टाइम के बाद मुझे ऐसा लगा कि मुझे यह चीज आती है मैं कभी-कभी ऐसा होता था विकेशन होते थे हमारे समा विकेशन या विं अच्छा और किती दिर लगती है एक पीस बनाने में एक पीस बनाने में डिपेंड्स अगर मैं यह मतलब बैंगल बना रही हूं तो यह अब मुझे क्योंके मैं फास बनाती हूं तो मुझे 10 मिनट लगते है इसको बनाने में एक बैंगल बनाने में तो मैं जल्दी बना ले कोई डिफरेंट डिज़ाइन चाहता है तो फिर वो क्या होता है कि वो इंट टेक्स ताइम चाहते हैं कि तुष्यक्ट थी बेल्स डगी तो हम पुंग तो हम उसी तन जिससे मैं यह कस्टमाइज बना आई यह मेरे पास और एक्चली तो यह मैंने अड़िय बना या भीने और यह हमने यूज किया अब हम इसको जो है वो जहानी जूट पर बनावा है इस यह हमने से नाम लिखाया तो हमें जितने भी मतलब अब नमबर ऑफ स्ट्रेंग हमें मिला है कि ओडर के 30 बनाने यह 35 बनाने तो उतने नाम लिखने पड़ेंगे तो यह कस्टमाइज और भी बनाते हैं अच्छा और क्या के चीज़ें प्रॉड़क्स में हमारे पास बैंगल्स हैं यह हमारे पास चोकर हैं यह हमारे पास टी काफी चीज़ें बनाई ही थी यह कीचेंज हैं हमारी और यह कीचेंज हैं सारी और यह एरपोर्ट्स जो होते हैं उनका कवर जी मुबाइल कवर भी तो अभी कुछ सेल आउट हो चुके हैं तो वह मेरे पास अवेलिबिलिटी नहीं यह यह रिंग्स हैं यह 14th August के हवाले से कि और हैं नहीं नहींचे मैंने इस कांफी चैलिगी ही और यह इस को ठीघरे चाहिए और इसके ऊपर वो डूरी स होती है से बनावाय ए अच्छायर की क्या प्राइस है इसके सब जादा था मेंने 300 हमने जी कर दिया क्या modest लूंकि का बार्के ल shamb बोर्किं को सब्क। कि कर् फिर अभी जो है और यह सारी यह बाली है नीजसी सरी पनी ए और और पॉट सारी चीजई हैं डिफरेंट्स और मुंझी भाबता है बी आप कही हो डिस्पेय नहीं करेए इस सोचल मीडिया के थूठू यह बिस्नस चला रही है जी इन स्वेल मेरी के थुरह थुरह एना भी निख जा मैं सिर्फ इंस्राग्राम के थुरह थू हों और फेस्बूग पकुए मेरा पेज पहले से उआप पर पर से प्रकियाव कि पारेश ही के साथ पैना आए टैच कि है अटाज है दो हूज अशहे है अज प्राइश है एक तुरिव यह बना के बेजा है वेरी नाइस अब अब ले जाने वाला जो TCIS यह आप किसी भी लिपट के थूर अगर आप इसको भेजते हैं तो वह चार्ज़ एक्चिली थोड़े होते हैं जादा कस्टमर पे आजाते हैं थोड़े हम बेर कर लेते हैं लेकिन यह अब किसी को पसंद आ गया है और वह चाहता है ओर्डर करना तो फिर वह भेज़े हैं अच्छा बापते शमा आपकी घरवालों का कैसा रिस्पॉंस था जब आपने यह पूरा सेट अप शुरू किया मेरे बहुत सपोर्ट है मतलब मैं हूँ और मेरी दो बेटिया हैं माशलाह से एक बेटी मेरी बेटी मेरी और A-Levels किया उनोंने बढ़ा उनोंने तो और एक और है वो लेवल सानू का रिजल्ट है और वो भी बेकन हूस है वो भी बेकन हूस मैं भी बेकन हूस है अच्छा हेल पेकन होसा चाहला को meno mul скорее वैण गरेव अच्छा तो मेरी परोच के इस अच्छा चाहल को थे स्कूल के साथ किया स्वीशन के साथ किया अच्छाँ के साथ किया नाहा हाम्आ थरूट मिलिन्यम स्कूल रहा था नहीं प противます तो फैबली की बहुत सपोर्ट है, मेरे भाई बहुत सब्सक्राइब बहुत सब्सक्राइब अच्छा है। और अगर नहीं सेल हुआ, बिकॉज में भी आरजी में इस्टॉल लगाया था अपना तो वहां में गई थी, 13th August को तो उसको मैंने बलाया, मैंने का आओ विजिट करो, तो यह केम तो मैंने उसको का भाई तुम्मे तो खरीदना है, कहले हाँ मैं खरीदूँगा, कोई टेंशन की बात नहीं है, स्टार्ट तो हमने ही, मतलब फैमली से स्टार्ट होता है, तो फिर उन्होंने मतलब कुछ है, वो डेफिनिटली मिलता है, मुझे बाता है, हर बिजनस कोई भी इनसान शुरू करता है, तो उसकी एक expansion के बारे में, डेफिनिटली सोचता है, उसको एक limit तक पहुंचाना उनके जहन में होता है, इसको मैं इस brand को मैं यहाँ देखना चाहती है, किस तरह को यह खाब मैं यह सोचा है कि, मैं देखें, इंस्ट्राग्राम पे चलाने का मतलब है कि यह all over the world reachable है, और दूसरी चीज़ है कि जो हमारे पाकिस्तान के अंदर हम चाहते हैं कि हम हाथ का मतलब काम को पसंद करते हैं, लोग और अप्रोच भी करते हैं, लेकिन बहाँ बहुत ज्यादा फॉरन में भी लोग बहुत ज्यादा बनाते हैं, इस ट्रेस रिलीवर है यह एक तरीके से, बिल्कुल सही बात, कि अगर कोई इस्ट्रेस आ कोई काम कर रहे हो तो, आधिक आर्ट का हर फॉर्म है, बिल्कुल ऐसे ही है, तो मेरा यह है कि मैं इसको जाप्स के उपर ले जान बाक्या है maturity 100 के वी बाक्या अब हम दो कि ओड़ी構ं लिगा। को से लिफाए से मिफसे लेखोड़ीwol साना एक चैनल आप रखेम, कि आपकोई सेल लगाती है, अजह अजह प्रिं निण लंही हम हैं अउदी को शसेल, कि नजहाँभी पर्मोशिंन, क्नौन हमाने फोर्थीद बहुत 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 शुक्रिया आपका शो पे आने के लिए और हमारी हमेशा से एक खाहिश होती है कि हम इस तरह की बहुतरीन खावतीन को आप से इंडिड्यूस करें कि पेजिस आप तक पहुंचाएं क्यूंकि एजुके इजुकेशन इस भी हैं टीचर हैं और इसके साथ कि आपका जो ब्राइंड है वो और तरक्की के लिए जिस दिन आप पहला फोटो फ्रेम मनाए ना इसका आप वो मुझे बेजेंगी और भाइट फ्रम यू अश्मा लवली अमीरिंग्यू वक्त और जाते एक चोटे से ब्रेक का खावतीन और अजरात मिलतें आप से ब्रेक वेल्कम बैक आप देख रहें दे मौनिंग स्टार एकवा फिर आपको शो में वेल्कम कहते हैं और आपकी मुलाकात किराते हैं हमाई आज की डिजाइनर से हमाई साथ है महा शेयर सालकुम महा कैसे हैं बिल्कुल ठीक महा आपका इपका ब्रैंड है चूजी एक्स्प्लिसि जो के आप काफी अर्से से इसको रन करें मुझे बताएं ये जर्नी आपकी शुरू कैसे हुई मेरी ये जर्नी शुरू हुई थी जब मेरा फर्स फैशन शो हुआ था जर्मनी में मेरा फादर का टेक्स्टाइल्स का बिजनस है और मैं बच्पन से देख रही थी कलर्स तो वो एक आटमाटिकली एक इंटरेस्ट इवेलेप हुआ और पापा ने का के चलो मैं आपको लेके चलता हूँ आप एक पूरी रेंज क्रेट करो उस टाइम पे कलोन में इंटर जीन पै था और फैशन शो अपना परसनल था तो वहां से मैंने एक अपना फर्स ब्रांड किया चुजी एक्स्प्लिसिट के नाम से उसके बाद फैशन स्कूल गई तो पाकस्तान स्कूल फैशन दिजाइन में मैं परड़ी थी थी था ता टाइम और फिर मेरा फैटी में अड्मिशन वा न्यॉर्क में महा से फिर अब फैशन की जरूनी मेरी शूरू ही एड़ी और अचा जब आप अपना पहले ही अपने कलेक्शन तयार की थी पैली कलेक्शन की वगालते जब यंग जब सूंस होते हैं तो बहुत सारे आपके एक थोड़से खाब होते हैं आप इतना जादा एक कहकेते हैं आप एक और अदियन्स को समझने वाले कप्डे नहीं बनाना चा इतनी जादा उसमें बहुत बहुत जब जादा इनोवेशन की उसके लिए सीक्वेंस का भी काम अट किया तो बेसिकली वो पाकिस्तान और जिसको कहते हैं अप्यूजन ब्लेंड किया पाकिस्तान और अमेरिका और लंडन के हिसाब से बड़ा अच्छा रहा हो लोगों ने बहुत एप्रिशेट भी किया कि हम जरूरी निया कि एस्टन को वेस्टन को फ्यूजन करके नहीं बना सकते हैं तो मैंने इन्जॉय किया लेकिन इतनी जादा उसमें मैंने बोल्डनेस नहीं शोगी बिकोज यह था कि इस तो बी वेरिबल और इस वार्ट उसको पेहन भी सक इन डिपेंगे इन डिपेंगे अपट उप जो भी ख्लाइंट की रिखार्मेंट होती है जैसे अगर आपने में कुर्ता की तो आजकल 10,000 प्लस लूपीज की यह भी अफोड़बल हार कोई ले सकता है फिर इन गोज अप तो यह बने जितनी भी आप चाहें तो आप कस्तमा जाएंगी कि मैं उनको वो चीज सस्ते में बना दू तो ऐसा पॉसिबल नहीं है फिकाज इस पॉपी इस पाप्रेग काम करना बहुत अच्छा लगता है यह लगत प्र शिल्क बिग्सेट पर इतनी अच्छी पॉल आती है तो अधिए इन रिचनेस लिगत वाकी फैबरीग अच्छा महाद जो बिजनस है हमारा उसमें कट थ्रोट कॉंपेटिशन होता है और आप यकीन अपने जो अपने जो कंपेड़िटर्स है उनको भी दमाग में रखते हुए अपना काम बनाती होंगी कभी ऐसा होता है कि आपने कोई कोई पंदरा दिन के बाद उसके आपकी क दुबाई में एक्जिबिट हुई है तो I feel proud बिकॉस चलो कॉपी चीज हो रही है तो कुछ बात नहीं I don't get upset Imitation, flattery, bethli. It feels good क्योंके लगता है कि किसी और को भी inspiration मिली है और को मेरी अच्छे designs approved भी हो है और बाकियों से उनको पसंद भी आए तो अच्छा फील होता है और यह भी तो कभी होता हो कि कोई ऐसी चीज आपने बहुत दिल से बनाई उसको वह वाला response ना मिला हो जो किया एक्स्पेक कर रही हो Not really, to be honest with you, जो least favorite होता है वो सबसे जादा फेवरिट होता है और जो मेरा बहुत जादा फेवरिट होता है वो भी मैं जब चल जाएता है बिखुस मैं बहुत मॉड़िस डिजाइन बनाती हो और मैं वो चीज बनाऊंगी कि वो हर तपके का इंसान पहन सके यह लिए कि सिर्फ एक ही मार्केट को टागेट करके उनी के लिए बनाया तो पहनना जो है हर किसी की उपाइश होती है एविबडी ड्रीम्स के अच्छा हमें यह वाला डिजाइन पहनना है आप मेक शूर के वो कट ऐसा हो वो फिट ऐसी हो के अच्छा माहा एक फैशन का जो एक एक उसूल है कि वो बदलता रहता है और कभी भी जैसा नहीं रहता आप कभी इस ट्रेंड को फॉलो करती है कि अगर लॉंग शर्ट्स इन है तो आप में वो बनाना शिरू करती है या आप हर कलेक्शन में हर दफा अपना गुनिया ट्रेंड लेके आती है इस अ ब्लेंड अफ बोथ मैं अपना ट्रेंड भी लेके आती हूँ और जब अमेरिका में मैं प्र रह रही थी एप इस थिक्षाइग की थी और उस हिसाब से वह collection अगर lens लंडी भी चल रही है तो शॉट भी चल रही है तो शॉट भी चल रही है तो आफ्टर कोविड फैशन की कोई लिमित नी रही है हर चीज बन रही है from short shirt to long shirt to peplum to lehengas and pishwas everything is like in now वह depend करते है क्या आपकी silhouette क्या है आपकी body structure क्या आपको क्या suit करें तो उस हिसाब से हमें fashion को तो follow करना चाहिए but we also have to see what suits us यह बहुत जरूरी बात है I think बहुत सारे इसना के लोग है you know who fall victim to fashion और वो कुछ भी पहनना चाहते है जाए उन पर suit करना हो यह ना करो अगर कभी कोई client आपके पास है और आपस इस तरह की demand करें के मेर लिए यह बना दो और आपको पता हो कि भई यह इन पर अच्छा नहीं लगेगा तो आप क्या करती है बना देंगे आप इनको यह मश्वरा देती है के नहीं आप यह मत पहने है I make them try different different cuts और उसमें यह होता है कि लिकिन कभी महा ऐसा होते है कि they are not looking nice और उनको अपना पच्छा लग रहा होता है कि देखो मैं कितनी अच्छी लग रही हूँ मेरे साथ भी ऐसे ही हूते है मेरा बहुत चाहर होते है कि मुझे वह बीट ऑवाला पहना मुझे पहने पहला बोभंसान पहना do Mm- topics इन मुझे आपकोई त Natalie Class पहले उसाथ हूँ तो भी ल прек्यों लेग उनको perfection 근데 मेरे पहच आते है है clients तो उसमें भी आप और दूबले पतले लगो कि तो जो चीज है ना आप जो डिजाइन जो मेरा डिजाइन प्रियेट हुआ वह उस पे अच्छा नहीं लगेगा तो I make sure के convince करके उनको realize करा के उनको envision करा के मैं भेजू के आपको यह चीज सूट करें यह चीज सूट नहीं करें तो आप उस हसाब से अपना अभी wardrobe को वैसे बनाएं जिस तरह बहुत सारे लोग मानते हैं महा के you know there's been a death of fashion your fashion has been really weak in Pakistan past 5-6 साल से अब जातार जो भी designers है अगर आपको पता है economics को भी देखना पड़ता है वो आपने घर चलाने के लिए everybody is trying to venture into bridal wares के वहाँ पे पैसों का बहुत जादा गेम है अचा दूसरी तरह अगर आप देगे बार आपके Snapchat पे Instagram पे एड़ता है I don't know personally I don't find them fashionable मुझे बहुत और लगता है लगता है sleeping suit है exactly my point मुझे बिल्कुली अचा लगता है मुझे लगता है पाकिस्तानी खवतीन के जो कप्ड़े है you know the kind of clothes they wear मुझे लगता है हमेशा से थोड़े से अगर अगर आप लेगसी देगे अगर अगर आप राना ल्याकत अ मुझे लगता है बेनाजीर भुटो की ड्रेसिंग संसे के अगर आप फिल्म स्टार जेबा श्रबनम बाबरा इनके तो हमेशा से इलाबरेटे कप्ड़े रहे हैं दुपते रहे हैं और बहुत ज्यादा एक अच्छा है मुझे लगता है कि पाकिसानी खवतीन दुबे द्र खवतीन मुझे लगता है अच्छा इनके रहे हैं आप लगता है ड्र गया गया आपकता है लगता है लुट जा जादा लोगों कोशिश कर लिए कि हम यह तो बहुत ही जादा रेड कापिट लोग बनाले है यह बिलकोल ही आपके यह कोड़ सेट सेट लोग पनाले जा रहे ह और एक वो टिशु पेपर कॉंसेट हो गया, that's what I think. कि सस्ता कपड़ा लिने एक दफा पैना रखती है, एक दफा पैना रखती है. अब वो रिच्छनेस निरे हमारे पास प्योर कपड़ा नहीं आ रहा है, इम्पोर्ट की वज़े से हमारा पहले चाइना से आता था, मैं अभी भी, I try to maintain a little bit of detailing, ता कि अगर आप simple kurta भी ले रहे हो, उसमें भी detail होनी चाइए, उसमें भी royal factor रहे, क्योंकि वो element जो हर किसी में अब नहीं आ रहा, yesterday I was at the mall, बहुत अच्छे कप्रे थे, लेकिन कोई ऐसा नहीं था कि वो, मैं from dressing to my office, to a lunch, पे मैं पहन सकूँ, क्योंकि मेरे पास माइन में यही concept है, अगर आप सुबह ऑफिस जा रहे है, तो वो ऐसा office wear होना चाहिए, के वो आप converted into a lunch, आपने साथ styling कर दी with your accessory bag, shoe, air rings, तोड़े आप तो उसको आप convert करें from everyday wear to somewhere you can go, यही कि आप घर में भी बैठे में, तो you have to look like, you know, a very shabby person, you need to dress up and maintain yourself घर में भी ताकि आप उठके आपका दिल चारे बाहर जाने को, okay let's go, में अप जा सकते, यह नहीं कहा बस उसी हाल में जहको लगते हैं, जब थोड़सा त्यार होता हैं आपने एक the detailed कपड़े पहने होते हैं, त्यार त्यार फील करते हैं और अच्छा फील करते हैं बक्तों जाते हैं कि छोड़े जब रेका महा हमाई साथ मौजूद हैं मिलते हैं आपसे थोड़ी से तरफे अच्छा आप देख रहे हैं आप देख रहे हैं दे मौनिंग स्टार हमाई साथ हैं महाशेख और महाशेख दिखारी है अपनी लेटिस कलेक्शन अच्छा महाई यह अपकर लेटिस पीस है एस प्लीस एक पीछे पीछे इस आउटफिट के पीछे एक स्टोरी हैं कि मैंने लास्ट यह अंब्रे कलेक्शन की ती ऑंब्रे क्लेक्शन इस शेद गो फ्रॉप औंडाउं लाउं धान तौन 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 तो उसके अंधर आप इस अंदर अप दिफ्रें। जब लिए भी निशनिसके क्योशिए वी बैचलेट, यहां नीचे से आप देख रहे है यह एक राज बराउन्यें से प्राउनमेक। आप लाज प्राउनमेश टानियक्त कंग मैं रही जगेत किया रहा है अधर यह जगेशन किया लिए जगन के दिखा सबली हैs अगर में बहुत पसंदे में ब्लॉक प्रिंटिंग भी किये उसके बाद मैंने यह मोटियों की इसकी उपर मोटिफ बनवा के यह एक जाकेट के यह जाकेट किया यह अप सेपरेटली भी पहन सकते हैं ड्रेस के साथ भी पहन सकते हैं तो मेरे जो पीसे है वो बहुत फूजन इसको आप इसको एक इवनिंग एंग गाउन सकते हैं गेज्मन में अ बहुत लग रहा हैं और यह मेरा कुट अईसा है कि आप एक यह जो जा सकता है और एक हैवी पर बीजा सकता है अच्छा मुझे बता ही यह जो जाकेट है यह अलेदा से है बिल्कुल इस आटाच्च तु दो ड्रेस तो आप एक वाइट टीशिट ब्लू जीन पर भी लड़के पहन से बिल्कुल इस माइन कॉंसेट किए मेरे हार पिस को निक्स कर सकते हैं किसी और चीज के साथ डम् किया आपनर इंव पहन कि पहनी डैनमजीन पहने ओщज के ऊपर आपन टैंक टीटा पहना यह ज पहनuit पहने लावा अगर आपने एंवंनिग में किसी पार्टी पे जारहा है नीचे डग तान्कत्र पहन्य को उसक जेए भात करें ये लिए के लुए रॉएल टाइए जो भीटरियन आप इसका कॉलर देखें इसके मैंने कॉलर की उपर रॉफल करके बनाया है I did the ruffle sleeves because a richness maintain करनी थी एक पीस में तो मैंने अपने हर पीस में आप नोटिस करेगा कि उसमें खासमखास आप सॉलिड कलर भी अगर पहने तो आपको फील होगा कि अपने अच्छा पीस पैना हुए एक अपने रॉयल पीस पैना हुए इसके अंदर मैंने फ्रंट पे प्लीच द जहीं प्हेंस कе अच्छ करते की अ गुटिय। आपको बास कि अगर कोई मैंने तो को एक यौन खुशर में वरृक्षूर को उच आप को लैंग को ळा year को फीसट लग रॉफ प्सूरत ऑ्जाश क्याज गार बें इं ग्या हुं मेंने गें बशे roundu 10 को सब्सक्ती आप सक्ता पहले हम पार्फ बादा ने पर इस बाता है उसमें बहुत सारे ऐसे कलर्स थे कि बोल्डनेस की तरह आप लोग नहीं जा रहे हैं बैस ये बहुत रहे हैं अच्छा लगेगा अगर हमने लौट पहने तो पता नहीं क्या हो जाएगा रहे हैं जाच जा वहा हैं जाच जागे मुद अपका सबसे रहा हो उसे आप ब्राइट कलर पहने बाद कलर से भीलप अपल्फिट दॉस औ मुलकुट तो इलें वहें इम्पूर्च उपलर्फ अपलिफ दो री इंपूर्ट फूर्त फॉर्स आप दुर्च रहांत आप कर दो और मेरा यह होट सेलर रहा है, I did an exhibition अभी मार्च में, USA में और यह मेरा सबसे होट सेलर रहा because इसका कट ऐसा है कि हर कोई पहन सकते है, मेरे पास एक प्रेगनेंट खातू नहीं थी, उन्होंने का कि मुझे कुई ऐसा पीस दो जिसमें में वह, you know, अभी ना लगो, तो यह इतना जबदस उनको फिटा है क्योंकि इसकी साइड पे मैंने प्रीट्स दी है तो तूलिप पैंस में यह है कि यह भी, again, you can wear it with a black t-shirt तूलिप और क्योलोट को थोड़ा जिसके लिए, yes, it's a combination, वो तूलिप शलवार निकली थी थी ना, उससे मैंने inspiration लेके तूलिप पैंस मना लिए और उसको मैंने यह सिंपल नहीं रखा, I did light beaded work, beaded work में यह है कि थोड़ा fun element आजाता है तो अच्छा लगता है पैंने में यह सुच रहा हो कि कभी हम महा के साथ ना, इनी की collection को mix and match करके नहीं के अच्छ करके नहीं ड्रेसे हम एक नहीं बना सकते हैं यह देखें, similar exactly same cutta, but इसकी थोड़ी से different look थी क्योंकि यह solid में वो थोड़ा सा embroidery के साथ, detailing के साथ, of course price range में दोनों में बहुत फरके मुझे महा जाथी तरप ऐसा लगता है कि अगर कपड़े थोड़े से heavy होते तो जो लोग जिनके पास अच्छे accessories नहीं है, यह expensive shoes bags नहीं है, उनकी बच्चात हो जाती है अच्छा dress पहना है बाकी उनोंगी चीज़े सिंपल ले लिए बिल्कुल ऐसे ही है कि अगर आपने यह जैसे heavy है उसके चोटे से tops पहले यह good to go, आपको इसके साथ कोई चूडियां कोई पहनने के ज़रती है आप फ्लैट के साथ भी पहले आप ही पहले तो बड़ा अच्छ नहीं समझाता और आपकोंचो मुझे बाकी चीज़े पसंद है तो सबका अपना होता है मुझे कोई ऐससे fashion trend में हो नहीं है कि यह पसंद है वो पसंद है I like everything because if you're in the fashion industry you have to adapt you have to understand कि किस चीज में क्या अच्छा लगेगा like I'm wearing this is like more of a poncho style but it's very wearable क्योंकि मैं इसको वो लोग न अच्छा किसी पर्स की टेलिंग दे दिये है front अब देखें चोटा है back is a little length तो इसको stylize करें और फॉमल है फॉमल भी हो गया और यह आप फैशनेबल भी हो गया तो मुझे कोई वो नहीं कि यह नहीं पसंद वो नहीं पसंद as a designer as a colorful person I like everything excellent I think colors बहुत जरूरी है जरूरी है अच्छा मुझे बता है as a fashion designer I'm asking you बहुत सारे लोंके जो कि कि ब्राइल वे में colors के साथ experiment करते है अवसीन लेडीज वेरिंग ब्राइबल ब्लू ऑन बलीमा यह एक अजीब सा कोई निया कलर होता है कुछ लोग होता है जो कि ब्लाइक के पैच्छे वेल्वेट के यूस करते अब बहुत बड़ी कौम है कि ब्लाइक शादियों पर नहीं पहना चाहिए यह दो पीपल दिफरेंट कॉंसेप्स आपको कोई ऐसा शादियों का ट्रेंडेज आपको लगता है कि का अच्परिमेंट करना चाहिए या लोगों को ट्रडिशनल के साथ ही स्टेक करना चाहिए यहाद नही स्टे erश करना है कि ब्रॉप्रेंटल आप से चाहिए अ परन शेयरत पह बहुत जब तो चले जाएं और फिर यू नो एक आप सॉलिट कलर पैले और यॉर स्पेशल दे बट इस प्रेफरेंस वो उसमें कोई थिक और फास्ट रूल नहीं है कि यू आप तो स्टिक तो इस पिति इस पिति अच्छा लग रहा है महा इस लवली हाविग यू अन दे शो और महा शेक के जो सोशल मीडिया के लिंक से इनके और इनके ब्रैंड के इस अगर आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं प्लीज विजिट कीजिए और अगर अभी तक आपने शॉपिंग नहीं किया अगले सीजन की तो महा शेक is the person to go to बहुत बहुत शुक्रिया आज का शो देखने के लिए कल अगर आपके साथ होंगे एक बेतरी से शो के साथ अपना ख्यार रखेगा खुदाफर्स कर दो कर दो कर दो